कबीर ने लिखा है, बड़ा भया तो क्या भया, जैसे पेड़ खजूर, पंछी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। अर्थात खजूर का पेड़ बेशक बहुत बड़ा होता है, लेकिन ना तो वह किसी को छाया देता है और फल भी बहुत ऊंचाई पर लगता है। इसी तरह अगर आप किसी का भला नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे बड़े होने से कोई फायदा नहीं। बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना भीख, मांगने से मरना भला, यह सतगुरु की सीख। अर्थात किसी के आगे हाथ मत फैलाओ, मांगने से मर जाना बेहतर है। प्रयास यह करना चाहिए कि हमें जो भी वस्तु की आवश्यकता हो उसे अपने मेहनत से प्राप्त करें, ना कि किसी से मांग कर। जिंदा बाप कोई ना पूजे, मरे बाद पुजवाया, मुट्ठी भर चावल लेके कौवे को बाप बनाया। अर्थात जब मां बाप जिंदा थे तब उनकी पूजा नहीं की, मरने के बाद मुट्ठी भर चावल लेकर कौवा को बाप बनाकर उसकी पूजा करते हैं। ऐसे व्यक्ति महान दुष्ट की श्रेणी में आते हैं। जात पात सब झूठ है, भरम परो मत कोई, जाति नहीं जगदीश की, औरन की क्या होई। जात पात सब ढोंग है। इस भ्रम में पड़ने वाले व्यक्ति मूर्ख हैं, क्योंकि ईश्वर की भी कोई जाति नहीं है तो हमारी कैसे हो सकती है। इसलिए सभी प्रेम से रहें, प्रेम ही सब कुछ है। प्रेम छिपाए ना छिपे, जो घट पर घट होए, जो पाए मुख बोले नहीं, नयन देत हैं रोए। अर्थात हृदय प्यार से भरा हो तो छुपाए नहीं छुपता, प्यार हृदय से बाहर निकल कर आ जाता है। जब किसी से प्यार हो जाता है तो वह अपने आप व्यक्त हो जाता है। इस अवस्था में व्यक्ति का सुध बुध खो जाता है, हृदय भावविहीन हो जाता है और आंखें छलक जाती हैं। सच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, जाके हृदय साच है ताकि हृदय आप। सत्य का पालन सबसे बड़ी तपस्या है। झूठ से बढ़कर कोई पाप नहीं। जिसके हृदय में सत्य का वास है, प्रभु उसके हृदय में निवास करते हैं। कबीरदास जी ने लिखा है, माटी का एक नाग बना के पूजे लोग लुगाया, जिंदा नाग जब घर में निकले ले लाठी धमकाया।
कबीरदास जी कहते हैं, इस संसार में उल्टी रीत है। लोग मिट्टी का सर्प बनाकर उसकी पूजा करते हैं, लेकिन जब जिंदा सर्प यदि घर में निकल जाए तो उसे मार देते हैं। प्रीत ना कीजिए पंछी जैसी, जल सूखे उड़ जाए। प्रीत जो कीजिए मछली जैसी, जल सूखे मर जाए। अर्थात प्रेम पक्षी के जैसा नहीं कीजिए कि जिस स्थान पर जब तक जल है वहां तभी तक रहे, और जब जल सूखे तो उड़ जाए। प्रेम करना है तो मछली जैसा कीजिए कि जब तक जल रहे मछली भी तभी तक रहे। अगर जल सूख जाए तो मछली भी मर जाती है। जग में बैरी कोई नहीं, जो मन शीतल होए, यह आपा तो डाल दे, दया करे सब कोए। अगर आपका मन शीतल है तो दुनिया में कोई आपका दुश्मन नहीं बन सकता। अच्छे दिन पाछे गए, हरी सो किया न हेत, अब पछतावा क्या करे, चिड़िया चुगी गई खेत। देखते ही देखते अच्छा समय बीतता चला गया। तुमने प्रभु से लौ नहीं लगाई, प्यार नहीं किया। समय बीत जाने पर पछताने से क्या मिलेगा। उसी तरह जैसे कोई किसान अपने खेत की रखवाली ही ना करे और देखते ही देखते पंछी उसकी फसल बर्बाद कर जाए। राम नाम करवा लगे, मीठे लागे दाम, दुविधा में दोनों गए, माया मिली न राम। संसारी लोगों से प्रेम, मेलजोल और शारीरिक सुख जब व्यक्ति को मिलता है तब वह दोनों को भूल जाता है। दुविधा पड़ने पर दोनों को याद करता है। उस समय न माया मिलती है और ना ही राम। साहेब से सब होत है, बंदे से कछु नाही, राई से पर्वत करे, पर्वत से फिर राई। एक व्यक्ति को कभी भी इतना अभिमानी नहीं होना चाहिए कि वह दूसरों को नीचा दिखाने लगे। नारी निंदा ना करो, नारी रतन की खान, नारी से नर होत है ध्रुव प्रहलाद समान। अर्थात जो स्त्रियों का आदर नहीं करते वे कभी महान नहीं हो सकते। नारी मनुष्य की जन्मदात्री है और उसकी बलिष्ठता नारी पर ही निर्भर है। कबीरा बात गरीब की सच ना माने कोय, धनवान की झूठ में हाजी हाजी होए।
गरीब व्यक्ति अगर सच भी बोले तो लोग उस पर ध्यान नहीं देते और धनवान अगर झूठ भी बोले तो लोग उसे सच मान लेते हैं। संसार में सम्मान केवल धन और पद का होता है, व्यक्ति का नहीं। कबीरदास जी कहते हैं, सुख में सौ मिले, दुख में मिले न एक, साथ कष्ट में जो रहे, साथ ही वही है नेक। इस संसार में सुख में तो हर कोई साथी होता है। जब इंसान पर विपदा या दुख आता है तब सब साथ छोड़ जाते हैं। जो इंसान दुख में साथ खड़ा हो वही नेक साथी होता है। कबीर जो हरि भजन करते नहीं, करे दान में ढील, उनके धन को खाएंगे वैश्यावेद वकील। जो व्यक्ति परमेश्वर के नाम का भजन नहीं करता और दान करने में देरी करता है या करता ही नहीं, उसके धन को वैश्या, डॉक्टर और वकील ले जाते हैं। अर्थात नशा, बीमारी, जुआ, मुकदमा और वैश्यावृत्ति में उसका धन बर्बाद हो जाता है। प्रीति पुरानी ना होत है जो उत्तम से लाग, सौ बरसा जल में रहे पत्थर ना छोड़े आग। सच्चा प्रेम वह है जहां एक बार किसी से मन लग गया तो अंतिम सांस तक व्यक्ति का मन उसी की कामना करता है। यदि समय के साथ प्रेम भाव कम होने लगे तो यह सच्चा प्रेम नहीं है, क्योंकि प्रेम कभी पुराना नहीं होता। जिस प्रकार पत्थर सौ वर्षों तक भी पानी में रहने के बावजूद भी पत्थर से आग अलग नहीं हो पाती। कबीरदास जी कहते हैं, साधु भूखा भाव का, धन का भूखा नाही, धन का भूखा जो फिर ये, सो तू साधु नाही। अर्थात साधु भाव का भूखा होते हैं, धन का भूखा नहीं। जो धन की चिंता में घूमते हैं वह साधु नहीं है। मन मैला तन उजरा, बगुला कपटी अंग, तासो तो कौवा भला, तन मन एक ही अंग। बगुले का शरीर तो उज्जवल है, पर मन काला कपट से भरा है। उससे अच्छा तो कौवा है जिसका तन मन एक जैसा है और वह किसी को छलता भी नहीं। ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।